So finally friends, दो साल के लंबे गैफ के बाद में, महराष्ट गवर्नमेंट ने महराष्ट में मुवी थेटर्स और मल्टी प्लेक्सिस खोलने की अजाज़त दे दी है ऐसे में Bollywood की जितनी प्रोडक्शन कंपनिया है, सबने अपनी upcoming movies की release date एनौंस कर दी है और आज हम आपको अपने इस वीडियो में उन सारी movies की details बताने वाले हैं तो आप बने रही हैं हमारे इस वीडियो पर ताकि आपसे कोई भी जानकारी छूटना जाए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं So friends, Bollywood की release होने वाली पहली much evident movie का नाम है सूरिवनसी आपको पता ही होगा कि सूरिवनसी movie में अक्षय कुमार, अजे देवबन और रनवीर सिंग एक साथ दिखाई देने वाले हैं और इस movie का direction किया है रोहेश शेटी ने इवन रोहेश शेटी ने इस movie को produce भी किया है आपको बता दे कि इस movie में अक्षय कुमार के साथ में क्याटीना केब दिखाई देने वाली है वैसे तो ये cop drama movie है लेकन अक्षय कुमार, रनवीर सिंग की comedy इस movie में जरूर देखने मिलेगी आपको बता दे कि इस movie की release date 4 मार्च 2022 एनाउंस की गई है और बहुत ही जल्द ये हमें multi-plexes में देखने को मिलेगी चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं ताकि मैं आपको अगली upcoming movie की details बता पाऊँ फ्रेंड्स वैसे तो साल 2022 में बॉलीवूड की कई super-duper hit movie release होना है लेकिन आपको बता दे कि अक्षे कुमार एक ऐसे star है जो साल में 5-6 movies कर लेते हैं ऐसे में अक्षे कुमार की एक और super-hit movie जिससे अक्षे कुमार के फ्रेंड्स को वेट था वो थी बच्चन पांडे जो की अब releasing पे है आज ही बच्चन पांडे movie के makers ने इस movie को release करने की एक date announce कर दी है आपको बता दे कि बच्चन पांडे movie का direction कर रहे हैं फरहाज साम जी और इस movie में आपको अक्षे कुमार के साथ में कृती सैनन और जैकलिन फर्नांडेस देखने को मिलेगी इस movie को produce किया हुआ है साधित नाडिया वाला ने और ये movie चार मार्च 2022 को multiplexus में हमको देखने को मिलेगी फ्रेंड्स आपको मालो हुगा कि करोना lockdown के प्राणन बॉलिवुड की कई movies की release date पोस्पोन की गई थी ऐसे में Tiger Shop की भी एक much awaited movie है जिसका नाम है Hero Panty 2 ये movie भी साथ 2021 में release होने वाली थी लेकिन कोरोना pandemic के करण इस movie की release date आगे बढ़ा दी थी अब finally Hero Panty movie के मेगर्स ने इस movie को release करने की एक date एनाउस कर दी है आपको बता दे कि Hero Panty 2 movie को direct करने वाले है एहमत खान इस movie में आपको Tiger Shop के साथ में तारा सुतारिया देखने को मिलेंगी साजित नादिया वाला ने Hero Panty movie से Tiger Shop को Bollywood में launch किया था और इस movie से Tiger Shop ने Bollywood में अपनी एक action star की जगह बना ली थी इसके बाद में उनों ने कई बागी 1, बागी 2 और बागी 3 जैसी सुपर डुपर action movies Bollywood को दी है ऐसे में Hero Panty 2 movie की release date एनाउस कर दी गई है इस movie में भी Tiger Shop गजब का action करते हुए दिखाई देंगे और इस movie को release करने की जो date एनाउस की गई है वो है 6 माई 2022 फ्रेंड्स वीडियो पर बने रहीएगा क्योंकि 2022 में आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ वीडियो को skip मत किजेगा वीडियो को पूरा देखिएगा साल 2021 और बाइस में Bollywood के Mr. Perfectionist आमिर खान की भी एक सुपर डुपर ब्लॉक बॉस्टर हिट मूवी रिलीज होना है जिसका नाम है लाल सिंग चड्डा को बता देगी लाल सिंग चड्डा भी काफी समय पहले complete हो चुकी है लेकिन थेटर्स ओपन ना होने की कारण फिल्म के मेकर्स ने इस मूवी को भी रोग दिया था लाल सिंग चड्डा हॉलिवुड कोई मूवी फॉरेस्ट जंप की रीमेक है और उसका हिंदी वर्जन डारेक्ट कर रहे हैं अद्वयच चंदन इस मूवी में आपको आमिर खान के साथ करीना कपूर भी दिखने को मिलेंगी और इसमें साउथ के सुपर स्टार नागा चतने साथ में होंगे और ये मूवी बहुत ही जल्द हमको ठेटर में देखने को मिलेगी 11 फरवरी 2022 को फ्रेंड्स आपको बता दे कि मिलखा सिंग के बाद में बॉलिवुड में कई बायोपिक मूवीज बनी जो कि सुपर डूपर हिट होई है मेरी कॉम और एमेल धौनी जैसी ब्लॉग बस्टर मूवीज सामिल है अब ऐसे में डारेक्टर कवीर खान 83 मूवी को लेकर आ रहा है जो कि कपिल देव की बायोपिक पर आधारित है कपिल देव की उपर बनने वाली 83 मूवी में हमको रनवीर सिंग और डीपी का पादुकोने दिखाई देंगे इस मूवी में वैसे तो काफी स्टार कास्ट है जिसमें कुछ पंजाबी एक्टर्स भी सामिल है और ये एक बहुती शांदार मूवी होने वाली है इस मूवी को प्रडूस किया है खुद गीपुका पादुकोने, कबीर खान, साजित नाडिया वाला और मधू मेंटेनान है आपको बता दें कि ये कपिल दिव वायोपिक है और ये मूवी 25 दिसमबर 2020 को बॉलिवूट सीनेवा घरों में देखने को मिलेगी फिलाल साल 2022 में रिलीज होना वाली दूसी सुपर डुपर हिट मूवी का नाम है मेटे इस मूवी में आपको अजय देवगन, रकुल पीत और अमताब बच्चन एक साथ दिखाई देंगे हाली में अजय देवगन की मूवी कच्छ रिलीज हुई थी जो OTT platform पे रिलीज हुई और वो उतना अच्छा perform नहीं कर पाई लेकिन अब थेटर्स खुल जाने के कारण, देखना यह है कि मेडे मूवी किस तरीके का perform करती है फिलाल मूवी के मेकर्स ने इसकी भी रिलेज डेट एलाउंस कर दी है अब ये मूवी हमको 29 अप्रेल 2022 को मूथ थेटर्स में देखने को मिलेगी बॉलिवुड के चॉकलेटी स्टर साहित कपूर ने कभीर सिंग मूवी से बॉलिवुड में अपने एक्टिंग की एक छाप छोड़ दी है ऐसे में साल 2021-2022 में साहित कपूर एक और सुपर हिट मूवी अपनी लेकर आने वाले है जिसका नाम है जर्सी और इस मूवी में साहित कपूर एक क्रिकेटर का किरदार ने भाने वाले है जर्सी मुवी साउथ मुवी की एक रीमेक है जिसमें साउथ के सुपर स्टार नानी ने एक्टिंग करी हुई थी और ये वहां की सुपर डुपर ब्लॉकबस्टर मुवी थी लेकिन अब इसका हिंदी रीमेक बनाया जा रहा है जिसको डारेक्ट कर रहे हैं गौतम के नोरी इस मूवी में आपको साहिद कपूर के साथ में बरनाल ठाकोर और पंकच कपूर भी देखने को मिलेंगे आपको बता दें कि इस मूवी के मेकर्स ने भी इस मूवी की रिलीज डेट एनाउस कर दी है जो की है 31 दिसंबर 2021 ये नए साल के मौके पर ही रिलीज हो रही है एकसेक्ट नए साल वाले दिन वैसे तो सत्मे ज़यते टू मूवी साल 2021 के स्टार्टिंग में ही रिलीज हो नी थी लेकिन करोना पेंडेमिक के करण इस मूवी की रिलीज डेट को आगे बढ़ाया गया था और अब फिल्म के मेकर्स ने इस मूवी को रिलीज करने की एक डेट एनाउस कर दी है जो है 26 नवंबर 2021 इस मूवी का डारेक्ट कर रहे हैं मिलाब जावेरी इस मूवी में जॉन इब्रहेम के साथ आपको देखने मिलेंगी डिव्या खोसला कुमार इस मूवी को प्रडूस किया है टी सीरीज फिल्म्स और निखिल आडवानी ने साल 2022 में रिलीज होने वाली बॉलिवूड की दूसरी सुपर डूपर हिट मूवी का नाम है ब्रह्मास्त्र जो की 300 करोड रोपे के मेगा बजट से बन रही है एक साइंटिस का रोल करने वाले है इस मूवी को रिलीज करने की जो डेट एनाउंस की गई है वो है 4 दिसंबर 2022 के एंड में रिलीज होगी क्योंकि इस मूवी का पोस्ट प्रडेक्शन अभी चल रहा है और इसकी शूटिंग भी बाकी है क्योंकि इस मूवी में बहुत सारे VFX और ग्राफिक का काम है वैसे तो ये मूवी बॉलीज की पहली साइफाइ मूवी होगी जिसमें एक अलग तरीके का VFX देखने को मिलेगा फ्रेंड साल 2022 में रिलीज होने वाली इंडियन सिनेमा की सबसे मच अवेटिट मूवी KGF Chapter 2 रिलीज होना है आपको बता दे कि इसके पहली KGF 1 ने वर्ल्ड वाइट अच्छा कलेक्शन क्या हुआ था और KGF के फैंस को KGF Chapter 2 का बेसबी से इंतजार है अब हाली में इस मूवी के मेकर्स ने इस मूवी को रिलीज करने की एक डेट अलाउंस कर दी है जो है 14 अप्रेल 2022 को इस मूवी को डारेक्ट करने वाले है प्रसान नील और उसको प्रडूस करने वाले है विजय करंगदूर और कार्तिक गवडा वैसे तो इस मीवी के कई पोस्टर्स और टीजर लॉंच हो चुके हैं जो कि सुपर स्टार येस के फैंड्स को बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं के जी अफ चेप्टर 2 बॉलिवूड बॉक्स आफिस पे कोई नया रेकॉर्ड बनाती है या नहीं ये पता चलेगा हमको फिल्म के रिलीज हो जाने के बाद में ये थी साल 2021 और 2022 में रिलीज होने वाली टॉप 10 ब्लॉक्वस्टर मुवीज की लिस्ट जो साल 2021 और 2022 में रिलीज होंगी अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया हो और मेरी इंफोर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकूर मत भूलेगा क्योंकि बॉलिवूड की अपकमिंग मुवीज की अपडेट हम आपके लिए सबसे पहले लेकर आते हैं